Hlo friends, welcome to my channel Maya creative garden. Friends, आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सभी लोग अपने घरों में बेहद अच्छे से होंगे, अपने पूरे परिवार के साथ बेहद खुश होंगे। आप लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। और फ्रेंड्स, आज जो मैं आपके लिए टॉपिक लेके आई हूँ वो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये है PONYTAIL PALM। और आज जो है मैं इसी के बारे में आपको कुछ जानकारियाँ देना चाह रही हूँ और इसकी केयर के बारे में बात करने जा रही हूँ मैं आज आपसे। ये बहुत ही सुंदर plant है, बहुत ही ब्यूटीफुल plant है PONYTAIL PALM। इसे जो है वैसे ही PONYTAIL PALM इसे कहा जाता है, पर ये जो है ये पाम ट्री से बिलोंग नहीं करता है। ये जो है इसे सराही पाम भी कहा जाता है। ये पाम ट्री से बिलोंग नहीं करता, ये चाइनीज़ फैमिली से बिलोंग करता है फ्रेंड्स। और इसे पाम से, अब पाम के नाम से ही पुकारा जाता है, इसे पाम ट्री कहा जाता है, पर ये पाम फैमिली का बिलोंग नहीं करता है। और इसे PONYTAIL PALM इसलिए कहा जाता है फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे कि ये जो है, ये देखिए, ये एक पोनी की तरह इस तरह ये जाता है। और ये जैसे जैसे हम अपने बालों में PONYTAIL बनाते हैं तो आप देख रहे हैं ये बिल्कुल उसी तरह जब हम रबड़ बैंड अपने बालों में लगाते हैं तो हमारे बाल जो हैं वो इस तरह फैल के आते हैं, कुछ जैसे ये फैल के नीचे को आ रहा है, देख रहे हैं आप, जैसे एक झरने की तरह होता है, फुवारा होता है, उस तरीके से ये नीचे इस तरह लटक रहा है। तो इसीलिए इसको जो है PONYTAIL PALM भी कहा जाता है। बिल्कुल जैसे हम अपनी PONYTAIL बनाते हैं उसी तरीके से ये इसके जो लीव्स हैं ये नीचे जो है आ, नीचे को आ, इसे दिखाई पड़ते हैं। और जहाँ तक इसकी केयर की बात करें फ्रेंड्स, तो ये है इसकी सुंदरता। सुंदरता तो पूछिए मत फ्रेंड्स, इसकी ये कितना खूबसूरत plant है, आप देख सकते हैं। इसकी ब्यूटी के बारे में तो कुछ कहा ही नहीं जा सकता, ये इतना सुंदर plant है। और ये बहुत ही स्लो जो है ग्रो करता है फ्रेंड्स, बहुत धीरे धीरे ये बढ़ता है, एकदम तेज़ी से ये नहीं बढ़ता है, बहुत धीरे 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 इसकी जो है ग्रोथ होती है, बहुत ही आ, कम ग्रो करता है ये। और ये बहुत ही लो मेंटेनेंस plant है, बहुत ज़्यादा इसे केयर की ज़रूरत नहीं होती। पानी इसे बहुत कम देना होता है, बहुत अधिक अगर पानी हम इसे देते हैं दोस्तों तो इसकी ये जो ये है, ये बल्ब जो इसका ये है, ये जो है गलना शुरू हो जाता है, इसलिए इसको पानी हमें बहुत अधिक नहीं देना होता है। और जो मेन इसकी ब्यूटी होती है ना फ्रेंड्स, वो यहाँ ये है, ये जो कॉडेक्स इसका है, ये आप देख रहे हैं, इसकी मेन ब्यूटी ही यही है इस, इस plant की। और इसको पानी हमें बहुत अधिक नहीं देना है। पानी अधिक देने से ये इसका जो बल्ब है ये ख़राब हो जाता है और धूप में भी ये रहता है बहुत अधिक। जून जुलाई की धूप में थोड़ा सा इसके लीव्स जो हैं फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं, ये जो इसकी टिप्स होती हैं, ये आप देख रहे हैं, ये बर्न हो जाती हैं, यहाँ से ये जलनी शुरू हो जाती हैं। जून जुलाई की जो धूप होती है, कड़ी धूप जिसे बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं हम लोग, वो उस कंडीशन में इसके जो ये हैं, ये जो है और थोड़ी बर्न हो जाती है। बाकी ये पूरे साल भर फ्रेंड्स ग्रो होता है, बहुत ही धीरे धीरे ग्रो होता है, पर पर ग्रो होता है। और बस गर्मियों में थोड़ा सा यही है कि इसकी ये जो बर्न हो जाती हैं। और जहाँ तक सॉइल की इसकी बात करें फ्रेंड्स, तो जो सॉइल है आप इसे जो बहुत अधिक जैसे खाद वाली और जो होती है हमारी, जो हम बोलते हैं ना बहुत अच्छी रिच सॉइल जिसे हम बोलते हैं, इसे बहुत अधिक ऐसी रिच सॉइल पसंद नहीं है। हाँ, सैंडी सॉइल आप बना सकते हैं जिसमें थोड़ी रेत वगैरह मिली हुई हो, क्योंकि ये जो बल्ब है, ये जो ये है दोस्तों, इसको बहुत अधिक सैंडी सॉइल या बहुत अधिक जो रिच सॉइल होती है वो बहुत अधिक पसंद नहीं है। सैंडी सॉइल आप बना सकते हैं इसके लिए। तो बस मिट्टी का आपको यही ध्यान रखना है कि आप इसकी मिट्टी जो है बहुत अधिक वैसी ना बनाएं। आप देख रहे हैं ये कितनी हार्ड मिट्टी है, ये देखिए आप, ये देखिए, ये ये बहुत अधिक हार्ड मिट्टी है इसके अंदर। तो इसके लिए मिट्टी आपको ऐसी ही बनानी है जैसी ये मिट्टी बनी हुई है। ये देखिए आप, ये देखिए, इस तरह की मिट्टी इसको पसंद है, रेतीली रेतीली टाइप की, थोड़ा बहुत अधिक खाद वाली नहीं बनानी इसके लिए मिट्टी जो है हमारे को। और ये बहुत ही सुंदर प्लांट है। और इसके फ्रेंड्स जहाँ तक, और इसकी अगर हम यहाँ से इसको कट कर देते हैं, यहाँ से आप हम इसको कट करते हैं दोस्तों, तो इसके अंदर क्या है कि इसके और भी बेबी प्लांट्स निकल जाते हैं। यहाँ से चारों तरफ से और भी इसके बेबी प्लांट्स निकल जाएंगे और जिसे हम जो है और प्लांट्स बना सकते हैं। तो ये है इसकी जानकारियाँ फ्रेंड्स इस PONYTAIL PALM की। और ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट ट्री है, तो अपने गार्डन में हम लोगों को इसको ऐड ज़रूर करना चाहिए। और मैंने एक बार जो थे नर्सरी में मैंने पूछा था, तो उन्होंने मुझे बहुत छोटा सा उसका इतना सा बल्ब था और वो उन्होंने मुझे वन फिफ्टी रुपीज़ का बताया था। बहुत छोटा सा बल्ब था उसका और वन फिफ्टी रुपीज़ का उन्होंने मुझे कहा था। और आप देखिए ये है हमारा PONYTAIL PALM ट्री और आप इसकी ब्यूटी देख सकते हैं फ्रेंड्स।
तो अगर आज की जानकारियाँ आपको मेरी अच्छी लगी हों फ्रेंड्स तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, एक share कर दीजिएगा, एक subscribe कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी जो भी नई वीडियो हो उसकी जानकारी आपको मिल सके और आप मेरी अगली वीडियो देख सकें। अच्छा फ्रेंड्स, बाय, हैप्पी गार्डनिंग।